Hey everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. आज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे bpsc 133 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर, जो आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। इसलिए इन क्वेश्चन को जरूर से जरूर आप कंप्लीट कर लीजिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये political science का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो unit 10 का है। unit 10 में से सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है, राज्य क्या है और इसकी विभिन्न व्याख्याओं को स्पष्ट करना है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को हम लोग। जैसे कि राज्य क्या है, इसकी भूमि विभिन्न व्याख्याओं को स्पष्ट कीजिए। राज्य की भूमिका को आप जान जाते हैं और देखते हैं क्या है राज्य की भूमिका। राज्य राजनीतिक सिद्धांत की प्रमुख चिंताओं में से एक रहा है और यह प्रकृति जारी है। ये राज्य जो है राजनीतिक सिद्धांत की जो ना एक प्रमुख चिंता हुआ करती थी, जो अभी भी अभी भी चल रही है, प्रवृत्ति जो है अभी भी चल रही है कि राज्य जो है राजनीतिक सिद्धांत का जो है ना अभी भी इसका चिंता बनी हुई है। जैसे कि आधुनिक राज्य का विकास हुआ, जैसे ही आधुनिक राज्य का विकास हुआ, राज्य केवल राजनीति नहीं बल्कि आधुनिक समाज के लगभग सभी पहलुओं में महत्वपूर्ण हो गया है। राज्य के अध्ययन के अनेक परंपराएं हैं। मतलब ये हुआ जो आधुनिक समय में जो है आधुनिक राज्य जो हैं, इस समय के राज्य जो हैं वो विकास तो हुआ और राज्य की राजनीति वो जो है राज्य जो है केवल राजनीति तक ही नहीं सीमित रहा बल्कि आधुनिक समाज में जो है लगभग सभी पहलुओं में जो भी पहलू होती है राजनीतिक सिद्धांत के अनुसार सभी पहलुओं में जो है ना एक महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है राज्य। राज्य एक राज्य का जो है ना सभी पहलुओं में महत्वपूर्ण हो गया है। क्लियर? राज्य के अध्ययन में जो है अनेक परंपराएं हैं। ये राज्य के बारे में जो जानकारी होती है इसमें जो है अनेक परंपराएं देखने को मिलती है। सिंपल विषय में कहा जाएगा कि राज्य जो है आधुनिक समय में जितनी जैसे सॉरी जैसे राज्य जो है पहले ऐतिहासिक समय में जिस तरह से चिंता के रूप में बना बनी हुई थी, आज भी वह प्रवृत्ति चालू है, जारी है। और जैसे ही ये राज्य की प्रवृत्ति आगे बढ़ते गई, आधुनिक समय आते गया, राज्य का विकास हुआ, लेकिन वो जो है राज्य जो है केवल राजनीति तक ही सीमित नहीं रहा। वो जो है आज के ज़माने का राज्य जो है लगभग राजनीति के जो ना सभी पहलुओं में महत्वपूर्ण हो गया है और राज्य के अध्ययन के अनेक परंपराएं हैं परंपराएं हैं। क्लियर? अब हम लोग ये है ये राज राज्य का जो है भूमिका निकल रहा। और आगे देखते हैं हम लोग राज्य की परिभाषा, आगे राज्य होता क्या है इसके बारे में हम लोग अब देखते हैं राज्य की परिभाषा। जैसे state शब्द की उत्पत्ति जो है लेटिन शब्द स्टेट्यू से हुई है। जैसे कि state जो है राज्य का एक इंग्लिश वर्ड है, राज्य का जो है इंग्लिश वर्ड state होता है, state का हिंदी वर्ड राज्य होता है। राज्य जो है state शब्द की उत्पत्ति जो है लेटिन शब्द की स्टेट्यू से हुई है, स्टेट्यू से हुई है, जिसका अर्थ जो है किसी व्यक्ति अथवा व्यक्तियों की किसी संख्या की पोजीशन से है। मतलब ये हुआ कि ये जो है state की जो है state जिसका अर्थ होता है state, state का अर्थ होता है, राज्य का अर्थ होता है कि जिस किसी भी व्यक्तियों का जो है ना एक पोजीशन होता है, सभी की पोजीशन होता है। जैसे आपके ही कोई फॉर्म फिलअप होगा उसमें से आपको पूछा जाएगा आप किस राज्य से हैं, तो आप अपने राज्य के बारे में बताते हैं। इससे ये पता चलता है कि आपकी पोजीशन किस राज्य की ओर है, आपके कहाँ के निवासी हो। क्लियर? और राज्य का अध्ययन करने वाले विभिन्न विद्वानों द्वारा राज्य की अनेक परिभाषाएं दी गई है। यानी कि ये राज्य का जो अध्ययन है, राज्य के बारे में जो है ना राज्य की परिभाषा है जो ना अलग अलग विज्ञानों वैज्ञानिकों ने अलग अलग इसकी परिभाषाएं दी गई। किसी एक परिभाषा इसका नहीं है कि राज्य यही है। राज्य के बारे में अलग अलग वैज्ञानिकों द्वारा अलग अलग कथन है, जैसे कि आगे हम लोग इसके बारे में देखेंगे। जैसे परंतु राज्य की पूर्णतया को अभिव्यक्त करने में कोई भी परिभाषा समर्थ नहीं हो पाई है। जैसे अभी भी जो है ना राज्य की कोई भी परिभाषा जो है ना अभिव्यक्त करने के लिए कोई भी परिभाषा जो है समर्थ नहीं है कि यही परिभाषा पूर्ण रूप सही है। इसका जो है ना सभी वैज्ञानिक अलग अलग कथन कहा है कि राज्य की परिभाषा ये है। जैसे कि अब हम लोग देखते हैं अनेक विद्वान का अलग अलग परिभाषा दिया गया है। जैसे कि प्लेटो, प्लेटो के अनुसार जो है राज्य का परिभाषा दिया गया है, राज्य व्यक्ति का विराट रूप है। राज्य जो है व्यक्ति का एक विराट रूप है। इसमें जो है ना प्रत्येक व्यक्ति अपना काम करता है। इसमें जो है राज्य में जो है ना सभी व्यक्ति अपना काम करता है और शासन के अनुसार अपना योगदान देता है। ये प्लेटो के अनुसार राज्य का परिभाषा है। और इसके आगे हम लोग देखते हैं, अब जानेंगे हम लोग अरस्तु के अनुसार। ये अरस्तु, अरस्तु कौन थे? अरस्तु जो है political science मतलब राजनीतिक विज्ञान के जो है ना पितामह कहा जाता है अरस्तु को। यही अरस्तु है जो political science के फादर्स कहे जाते हैं, राजनीतिक विज्ञान के पितामह कहा जाता है। ये अरस्तु के बारे में आपको अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जाएगा कि अरस्तु, आपको ये एक सवाल ये पूछा जाएगा कि political science के फादर्स कौन है या राजनीति विज्ञान के पितामह किसे कहा जाता है, तो अरस्तु को कहा जाता है। और ये भी पूछा जाएगा कि अरस्तु के गुरु कौन थे, तो उसका आंसर हो जाएगा प्लेटो, जिसे कि अभी जस्ट जाने थे। प्लेटो के अनुसार राज्य का जो है राज्य के व्यक्ति का विराट रूप है, ये अरस्तु के गुरु जी गुरु थे। और इसी में पूछा जाएगा कि प्लेटो का शिष्य कौन थे, तो उसका आंसर हो जाएगा अरस्तु। क्लियर। चलिए अब अरस्तु के बारे में जानेंगे। अरस्तु ने राज्य की परिभाषा किस तरह से दिया। अरस्तु के अनुसार जो है राज्य परिवारों तथा ग्रामों का एक ऐसा संघ है जिसका उद्देश्य एक पूर्ण, एक आत्मनिर्भर जीवन की प्राप्ति करना है, जिसका महत्व एक सुखी सम्मानित मानव जीवन से है। यानी अरस्तु के अनुसार जो है राज्य का परिभाषा, राज्य में जो है जो भी परिवार हैं, जो भी फैमिली हैं और ग्राम हैं, समाज हैं, पंचायत हैं, ये सभी का ऐसा संघ है जिसका उद्देश्य जो है पूर्ण रूप से एक आत्मनिर्भर मतलब खुद के अनुसार, खुद के बल पर अपने जीवन की प्राप्ति करता है, खुद के अपने अनुसार जो है ना वह जीवन यापन की प्राप्ति करता है और जिसका महत्व जो है सुखी सम्मानित होता है। वो अपने अनुसार अगर जीना चाहते हैं तो उसे सुखी सम्मानित मानव जीवन से है। ये जो है अरस्तु के अनुसार राज्य की परिभाषा दिया गया है। और आगे जाते हैं मैकियावेली। मैकियावेली ने राज्यों को किस तरह से बताया है, परिभाषा बताया है, इसके बारे में देखते हैं हम लोग। मैकियावेली, इन्होंने सबसे पहले राज्य के विचार का प्रतिपादन किया। आपको ऑब्जेक्टिव टाइम में अगर कोई भी एग्जाम में पूछे जाए कि राज्य की परिभाषा सबसे पहले किसने दिया, तो इसका आंसर हो जाएगा मैकियावेली ने। मैकियावेली ने राज्य का सबसे पहले विचार प्रतिपादन किया था, राज्य की परिभाषा सबसे पहले मैकियावेली ने दिया था। क्लियर। मैकियावेली के अनुसार जो है राज्य की परिभाषा में सारी शक्तियां जिनका अधिकार जो है जनता पर होता है, ये जो है राज्य का परिभाषा मैकियावेली देते हुए कहते हैं सारी शक्ति जो होती है उसमें जो है ना राज्य के अंतर्गत जो जनता होती है उसके हाथों में होती है, जनता के हाथों में जो अधिकार होती है वे सारी राज्य कहलाते हैं, वे चाहे वो राज्य जो है राजतंत्र हो या प्रजातंत्र हो। ये मैकियावेली का कथन था राज्य की परिभाषा की ओर।
क्लियर। अब जानते हैं सिसरो के अनुसार, ये वैज्ञानिक सिसरो, विद्वान सिसरो ने राज्य की परिभाषा को देते हुए कहा है राज्य एक ऐसा समाज है जिसमें मनुष्य पारस्परिक लाभ के लिए और अच्छाई की एक सामान्य भावना के आधार पर बंधे हुए हैं। मतलब कि ये सिसरो जो है राज्य को एक ऐसा समाज कहा है जिसमें मनुष्य जो है अपने लाभ के लिए, अपने प्रति अच्छाई के लिए एक सामान्य भावना के रूप में एक कंधे आधार पर बंधे हुए हैं। मतलब वो जो है आपस में सामान्य भावना के रूप में जो है अच्छाइयाँ बढ़ती थी है। जैसे कि आप किसी राज्य में देखते हो तो वह अपने राज्य की कहीं मित्रता से मिल जाती है कहीं से कहीं, तो उसकी भावना जो है अच्छी भावनाएं सामान्य रूप से देखने को मिलती है। ये जो है वह इस सभी को देखकर राज्य की परिभाषा देते हैं कि राज्य में जो है राज्य जो एक ऐसा समाज है जिसमें मनुष्य पारस्परिक लाभ के लिए और अच्छाई की एक सामान्य भावना के आधार पर बंधे हुए हैं। ये सिसरो का कथन था राज्य की परिभाषा के, के लिए। और नेक्स्ट है विलोबी के अनुसार। विलोबी के अनुसार जो है राज्य एक ऐसा कानूनी व्यक्ति या स्वरूप है जिसे कानून के निर्माण का अधिकार प्राप्त है। ये जो है विलोबी के अनुसार जो है राज्य एक ऐसा कानूनी व्यवस्था है, कानूनी व्यक्ति के रूप में है, स्वरूप है जिसे कानून के निर्माण का अधिकार प्राप्त है। राज्य के अंतर्गत जो भी व्यक्ति होती है उसमें जो कानून के निर्माण करने के लिए वो वे उसमें अधिकार प्राप्त होती है, वे जो है राज्य कहलाता है। ये वेलो वेलोबी के अनुसार, वेलोबी के द्वारा दिया गया कथन था, परिभाषा था राज्य के। अब नेक्स्ट है विल्सन के अनुसार। विल्सन जो है ये एक वैज्ञानिक थे, इन्होंने राज्य एक निश्चित प्रदेश के अंतर्गत नियम या विधि द्वारा संगठित लोगों का नाम है। राज्य जो है एक निश्चित प्रदेश के अंतर्गत नियम या विधि द्वारा संगठित लोगों का नाम है। ये विल्सन के अनुसार राज्य की परिभाषा दिया गया था। ये रहा मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है वैज्ञानिक थे उसके बारे में जो राज्य का परिभाषा दिए थे। अब हम लोग देखिए आदि विद्वानों का जो राज्य की परिभाषा में भिन्नताएं हैं, सभी जो है ये सभी जो है इसके अलावे भी बहुत सारे ऐसे वैज्ञानिक हैं जिन्होंने राज्य की परिभाषा दी और सभी राज्य सभी विद्वानों को जो है राज्य की परिभाषा में जो है भिन्नताएं देखने को मिली है। सभी अलग अलग कथन कहा है कि ये राज्य की परिभाषा है। राज्य शब्द की उतनी ही परिभाषाएं हैं जितने राजनीतिक विज्ञान के लेखक हैं। political science में जितने भी राइटर हैं, जितने भी राइटर हैं उतने अलग अलग राज्य की परिभाषाएं देखने को मिलेगी। यानी कि इसे यही कहा गया है राज्य शब्द की उतनी ही परिभाषा है जितने की political science में, राजनीतिक विज्ञान में लेखक हैं। हर एक लेखक राज्य की परिभाषा को अलग अलग रूप में बताए हैं। क्लियर। और हम जानेंगे अब राज्य और उससे संबंधित शब्द। यदि आपको टेन मार्क्स में पूछे जाएंगे सवाल तो यहाँ तक भी आप लिख सकते हो, आपका सफिशियंट है। यदि आपको ट्वेंटी मार्क्स में पूछे जाएंगे तो ये आपको ये पॉइंट अब दर्शा देना है आपको। क्लियर। जैसे कि राज्य और उससे संबंधित शब्द, राज्य और उससे संबंधित शब्द के बारे में आप दर्शाना है। ये जो है राज्य, राज्य के अंतर्गत ही आता है, उसमें व्याख्या जो करने का आता है उसके बारे में है। क्लियर। जैसे अक्सर राज्य के लिए कई शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। अक्सर जो है राज्य के लिए कई शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि आमतौर पर जो है आम बोलचाल में जो है राज्य का विचार राष्ट्र हो गया, देश हो गया, सरकार हो गया आदि अन्य शब्दों का पर्याय के रूप में ढीले ढाले तरीके से प्रयोग किया जाता है। मतलब इसके मुकाबले जैसे कि ये देश हुआ, सरकार हुआ, राज्य का विचार, राष्ट्रवाद, इस सब के मुकाबले जो है राज्य की जो है शब्द, राज्य शब्द का प्रयोग जो है थोड़ा ढीले ढाले से प्रयोग किया जाता है। क्लियर? आगे है, यह शब्द राज्य के विचार के काफ़ी निकट है। यह शब्द जो है जैसे कि दे, देश, सरकार, विराज राष्ट्र, ये सभी जो ना राज्य के काफ़ी निकट हैं, फिर भी ये सिद्धांत और व्यवहार में भिन्न हैं। इन दोनों के बीच इसके सिद्धांत हुआ और उसके व्यवहार, गुण, अवगुण, ये सभी में जो ना भिन्नताएं देखने को मिली है। इससे हम कह सकते हैं कि प्रत्येक राज्य एक देश है। इसे हम कह सकते हैं कि प्रत्येक राज्य जो है एक देश है। राज्य को हम देश कह सकते हैं। क्लियर? हम कह सकते हैं कि प्रत्येक राज्य एक देश है, परंतु जब तक वह देश स्वतंत्र ना हो या उसके पास सरकार ना हो वह राज्य नहीं हो सकता। यदि जैसे कोई देश, कोई राज्य जो है स्वतंत्र ना हो या किसी के गुलाम हो तो वे राज्य नहीं कहलाएंगे। उसमें जब तक नहीं कोई शासन सरकार ना हो, खुद का शासन सरकार ना हो, वे राज्य नहीं कहलाएंगे। क्लियर? ये रहा जो है राज्य और उससे संबंधित शब्द। और नेक्स्ट पॉइंट है हमारे राज्य के उदारवादी और मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य। राज्य के उदारवादी और मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य। राज्य को विभिन्न सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्यों से देखा जाता है। राज्य को जो विभिन्न सैद्धांतिक रूपों से देखा जा सकता है कि इनमें से इनमें से व्यापक परिप्रेक्ष्य है, इनमें से व्यापक परिप्रेक्ष्य है, व्यापक रूप है। राज्य के उदारवादी और मार्क्सवादी दृष्टिकोण, इसमें जो है ना सबसे ज़्यादा व्यापक रूप है जो है राज्य के उदारवादी और मार्क्सवादी दृष्टिकोण। उदारवादी स्वतंत्र के रूप में जो व्यक्ति होती है वह उदारवादी कहलाते हैं और मार्क्सवादी दृष्टिकोण। राज्य का उदारवादी जो है राज्य का स्वतंत्र रूप से स्वतंत्र रूप से उदारवाद के सिद्धांत पर आधारित है। राज्य का स्वतंत्र रूप से जो है परिप्रेक्ष्य जो है उदारवाद के सिद्धांत पर आधारित है, स्वतंत्र रूप पर आधारित है, स्वतंत्रता के रूप पर आधारित है। ये राज्य के उदारवादी परिप्रेक्ष्य, ठीक है, जो मूल रूप से आज़ादी, अधिकार, स्वतंत्रता, प्रगति, विकास आदि पर ध्यान केंद्रित करता है। ये सभी जो है ना राज्य का जो है स्वतंत्रता, स्वतंत्र रूप से जो है ना स्वतंत्रता के सिद्धांत पर आधारित है। देखिए ये जो है यहाँ पे इसका हम अर्थ बोल रहे हैं राज्य का उदारवादी परिप्रेक्ष्य उदारवाद के सिद्धांत पर। इसका यह हुआ राज्य का स्वतंत्रता रूप से स्वतंत्रता के सिद्धांत पर आधारित है। ये जो है राज्य का स्वतंत्रता सिद्धांत जो है, सॉरी राज्य का स्वतंत्रता स्वरूप जो है वो स्वतंत्रता के सिद्धांत पर आधारित है, जो मूल रूप से आज़ादी, अधिकार, स्वतंत्रता, प्रगति, विकास आदि पर ध्यान केंद्रित करता है। ठीक है, ये सब दैनिक जीवन को प्रभावित करने वाली सब कुछ सब कुछ चीज़ों के साथ इसका संबंध है। ये दैनिक जीवन जो है को प्रभावित जो करती है, दैनिक जीवन जो है, जो गरीबी स्थिति में, जो नीचे निचली जीवन में दुखी जीवन को प्रभावित करने वाली जो है सब कुछ चीज़ों के साथ इसका संबंध है।
अतः उदारवाद के अनुसार व्यक्तिगत अधिकारों और संपत्ति की रक्षा, लोकतंत्र, स्वतंत्रता, न्याय इत्यादि मूल्यों को कायम रखना राज्य की प्राथमिक चिंता होनी चाहिए। यह जो है उदारवाद के अनुसार यानी स्वतंत्रता के अनुसार जो है स्वतंत्रता, व्यक्ति की स्वतंत्रता के अनुसार जो है व्यक्तिगत अधिकारों हुआ और संपत्ति की रक्षा हुआ, लोकतंत्र हुआ, स्वतंत्रता हुआ, न्याय आदि सब जो है ना मूल्यों को कायम कर रखना ही राज्य की प्राथमिक चिंता होनी चाहिए। ये जो है ना राज्य की सबसे पहली सबसे पहली और प्राथमिक जो चिंता यही होना चाहिए, इसकी स्वतंत्रता, इसकी रक्षा, इसकी लोकतंत्र, इसके न्याय, इसके बारे में यह सबसे पहला इसका चिंता होनी चाहिए। अब अब एक वैज्ञानिक हैं थॉमस हॉब्स। थॉमस हॉब्स की संकल्पना में, थॉमस हॉब्स की कथन में जो है राज्य को राजनीति और सामाजिक जीवन में श्रेष्ठ माना श्रेष्ठ माना जाता है, सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। ये थॉमस हॉब्स जो है इसका कथन है कि राज्य को जो है राजनीतिक और सामाजिक जीवन में, राजनीतिक और सामाजिक जीवन में जो है ना राज्य को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। क्लियर। जो समाज में स्वतंत्र और समान व्यक्तियों के बीच एक समझौते से उत्पन्न हुआ है, जो समाज में जो है ना स्वतंत्र और समान व्यक्तियों, स्वतंत्र जो आज़ाद और समान व्यक्तियों के बीच एक समझौते से उत्पन्न हुआ है। ये सभी जो है थॉमस का, थॉमस हॉब्स की कल्पना में कहा गया है राज्य के बारे में कि राजनीति और सामाजिक जीवन में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। ये जो है इससे जो है समाज में स्वतंत्र और समान व्यक्तियों के बीच एक समझौते से उत्पन्न हुआ है। ये रहा राज्य का पूरा डिफिनेशन के साथ साथ जो वैज्ञानिकों के द्वारा जो कथन कहा गया था इसके बारे में, और इसके दो पॉइंट भी बताएं, जो एक था एक था आपका राज्य के उदारवादी मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य और एक था रा, रा, राज्य और उससे संबंधित शब्द। ये सभी राज्य की परिभाषा है कि जो है unit 10 का महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप जरूर से जरूर इसको कंप्लीट कर लीजिएगा। और जो भी चैनल में न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए और इससे जुड़े जो है bpsc 133 के लिए और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अवेलेबल है। इसके एक अलग अलग सा प्लेलिस्ट बना दिया गया है, आप जरूर से जरूर उसको देख लें। इसका लिंक, प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट के माध्यम से जो भी दिक्कतें हैं जरूर से पूछिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much everyone.